हाय फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि वेब चेक इन क्या होता है और आप लोग वेब चेक इन कैसे कर सकते हैं। जैसे कि हम लोगों ने हमारे लास्ट वीडियो में आपको कहा था कि हम लोग जल्द ही इस बारे में एक वीडियो बनाएंगे, तो इस वीडियो में वेब चेक इन से रिलेटेड आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। वेब चेक इन के लिए हम आपको indigo airlines का एग्जाम्पल देते हैं, क्योंकि कुछ समय पहले उन्होंने अपने पैसेंजर्स के लिए एक वीडियो भी बनाया था। वैसे हर एयरलाइन का वेब चेक इन का एक ही तरीका होता है। सबसे पहले आप indigo या किसी भी एयरलाइंस की वेबसाइट पर जाएं, वहां पर आपको चेक इन टैब दिखेगा। मोबाइल या लैपटॉप दोनों जगह आपको ये दिखेगा, उस पर क्लिक करें। ध्यान रहे कि अब आप वेब चेक इन अपनी फ़्लाइट के जाने के 48 घंटे से लेकर 1 घंटे पहले तक ही कर सकते हैं, इसके आगे या पीछे नहीं। तो चेक इन पेज खुलने के बाद आप अपना PNR number या फिर बुकिंग रेफरेंस नंबर डालें। इसके बाद अपना ईमेल एड्रेस या फिर अपना लास्ट नेम लिखें। इसके बाद चेक इन बटन को क्लिक करें और आगे बढ़ें। इसके बाद जिस यात्री के नाम का वेब चेक इन करना है उसके नाम के बगल के बॉक्स में टिक करें। एक से ज़्यादा यात्री हैं तो सबके नाम के बगल के बॉक्स में टिक करें। यहाँ दो ऑप्शन होंगे, या तो विमान वाले आपको सीट ऑटो असाइन कर देंगे, मतलब खुद सिलेक्ट कर देंगे, नहीं तो आप खुद भी अपनी सीट सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद सिलेक्ट सीट वाला बटन दबाएं और आगे बढ़ें। इसके बाद आप प्लेन के अंदर किस सीट पर बैठना चाहते हैं उस सीट पर क्लिक करें। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। कई सीटों में अलग से पैसा लगता है, कई सीटें फ्री होती हैं। आमतौर पर बीच की सीट फ्री होती है। अगर आप विंडो सीट या आइल सीट लेते हैं तो आपको एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ते हैं। हर एयरलाइंस का अपना अलग चार्ज होता है। इसके बाद जब आप सीट सिलेक्ट कर लेंगे तो आपको कितने पैसे देने हैं वो ऑप्शन नज़र आ जाएंगे। सीट सिलेक्ट करने के बाद आप ओके दबाएं और अगले स्टेप पर जाएं। अगर आप सीट बदलना चाहते हैं तो वापस पीछे जाने के लिए कैंसिल बटन दबाएं और फिर से वही प्रोसेस शुरू करें। पहले वेब चेक इन करते हुए आपको अपने हेल्थ की जानकारी नहीं देनी होती थी, लेकिन अब से ये एक एक्स्ट्रा स्टेप ऐड हुआ है जिसमें आपको अपने हेल्थ की सारी जानकारी देनी पड़ेगी। कुछ क्वेश्चंस रिलेटेड आपकी हेल्थ के पूछे जाएंगे, आपको वो फिल करने पड़ेंगे।
हेल्थ डेक्लेरेशन के सारे नियम पढ़ने के बाद आप नीचे दिए गए I agree button पर क्लिक कर दीजिए और आगे बढ़ जाइए। इसके बाद ये पेज दिखेगा। इसमें आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप कोई खतरनाक सामान लेकर तो नहीं जा रहे हैं। इस लिस्ट को ध्यान से पढ़ लीजिए। इसके बाद आप I agree button दबा दीजिए और आगे बढ़िए। अब आपका वेब चेक इन हो चुका है। Many many congratulations. इसके साथ ही आपका बोर्डिंग पास भी तैयार हो चुका है। ये देखिए, आपका बोर्डिंग पास कुछ इस तरीके का दिखता है। अगर आपको इसका प्रिंट आउट चाहिए तो आप प्रिंट बटन दबाकर इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। अगर आपको ये बोर्डिंग पास अपने ईमेल पर चाहिए तो नीचे दिए नीले बटन ईमेल बोर्डिंग पास वाले बटन पर क्लिक करें। इसके बाद आप अपना ईमेल एड्रेस इस बॉक्स में लिखें और सेंड बटन दबाएं और आगे बढ़ें। अब आप वेब चेक इन के समय ही अपना बैगेज टैग भी जनरेट कर सकते हैं। अगर आपके पास बैग है तो आपको इस टैग की ज़रूरत पड़ेगी। बैगेज टैग का प्रिंट लेकर आप अपने सामान पर चिपका सकते हैं। सबके बैगेज टैग में एक यूनिक आईडी होता है जिससे पता चलता है कि ये आप ही का सामान है। ये बैगेज टैग आप एयरपोर्ट पर भी प्रिंट कर सकते हैं।
तो गाइस, ये वाला वीडियो देखने के बाद अब आप लोग बिना किसी हेजिटेशन के वेब चेकिंग कीजिए। और अगर आपको एयर ट्रैवल से रिलेटेड और भी कुछ शंकाएं अपने मन में हैं तो हमें बताइए, हम ज़रूर आपकी हेल्प करेंगे, हम ज़रूर उस टॉपिक से रिलेटेड वीडियो बनाएंगे। और इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के बाद एक चीज़ ज़रूर कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट ज़रूर करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much.